हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कर देंगे एक एक लड़की का खून कर देंगे ताकि कोई रानी जैसा दुस्तास न कर सेगे हुआ हम किसी को नहीं चोनाएंगे बताओ कहा है सबके साफ यह क्या कर रहे या हमने स्वयम चीशे सुनी है सब चीश किसी उसले किसी को जीव पांगे राजा जी राजा जी रानी जी के सज़् आप सबको दे रहें अभी समेल में कोई भी लड़की ने है बताओं अभाए सब कचाप एषिं को चीवित नहीं चोने के रहें चोट चोट राजा-जी बचाओ lambda, ऑैका बस्तो को... ऑः बस्तो को बस्तो connection ऑचला। चर वो थूच्स cảफश है ऑच्स टाँ बस्तो को बस्तो को अच थूचआ 다음에 बस्तो को को अगी कि बस्तो को जब स् Bueno झाल इस वतन भवन में एक भी मनिला जीद नहीं बतेगी यह है आपके परदादा राजा दानोल तोला की कुरूरता की सच्ची कहानी उसके बाद उसी तलवार से उन्होंने अपना गलावी काट लिया आज भी उनकी यह बात इस महल में कायम है आज भी कोई हुरत यहां सिंदा नहीं बश्टी चली जाओ यहां से छुटी मालकिन यहां से चली जाओ कि यूनो वाट मैं अच्छी तरह से जानती हूं कि तुम और तुम्हारे पूरवच इस महल का सालों से ख्याल रख रहे हैं और तुम लोग चाहते हो कि तुम्हारे ये मनगडन कहानी को सुनकर मैं डट जाओ और यहां से भाग जाओ लेकिन ये बात मैं अच्छी तरह से जानती हूं इस करोणों की प्रॉपर्टी की मैं इकलौती वारिस हूं और जैसा मैं कहूंगी ना वैसा ही होगा कर रहाँ मेरी कुछ मेहमन आया है मेरे साथ जो इस हवैली में पैसा में बढने वाले क्या है ना, Duiik Kundah? कि मैं इस हवैली को फोटल में बदल रही है ऑर जो लोग पैसा में आया है मेरे साथ अगर अन तक एसी कोईभी stupid स्टोरी गई तो तुम्हेरे राजा जी कुछ करे ना करे, लेकिन मैं कुछ ऐसा कर जाओंगी कि तुम किसी को स्टोरी को सुनाने की काबिल नहीं रहूंगा। एकम चुप! नाश्टे का टाइम हो चुका है, मैं मानों के लिए नाश्टा लगा। इडियत! किसी का टाइम चुका टाइम कर दो में यहार हो, समय हो. घ कुछ ड्वारं इसले का लूस Anyone doing the right? चुछ रवाघम कुछ बातलिकन dू कर मारे खाधिंजी तोन आपसे मैंने कहा था कि कोई और अवरत नहीं बचेगी मारे गई वो. Can you be., shut up? शट आप और तुम मेरा मुग्या देख रहो जाओ एक आम करो उपर जा के देखो वह ही होगी गो चोटी मालकिन चोटी मालकिन मैंने महल में सारी जगह देखी लेकिन वो दोनों में हमसाब नहीं देखी चोटी मालकिन चोटी मालकिन चोटी मालकिन दिया और माय में साब बाहर भी नहीं है तुम्हें नहीं पता है वहां भी नहीं है तुम्हें नहीं पता है वहां भी नहीं है तुम्हें नहीं पता है तुम्हें नहीं पता है तुम्हारे महमान कल रात को सोती हैं सुछ नहीं पता कि वो भी नहीं होगा अरे यार सुभा के नौ ही तो बजे अगद मैहल में नहीं है तो खेतों में गही हो यह गहीं पर घूमने के लिए अब इस बात का क्या इशु बनाना मर थोड़े ही गही है दोनो रॉना, हो के निस से सम्थें लिए इस फो देम मैंने कहा था मैंने कहा था जोटी बाल कि राजार साहब किसी औरत को जिंदा नहीं चोड़ेंगे मैंने कहा था कौन नहीं चोड़ेगा और किसको कौन है आप लो और अंदर कैसे है C.I.D. कौन है बदा चला यहाथ दो दो खुण हुए खुण? खुण? किसने कहा था? मैंने यह बोल रहा तुम किट्टू? किसका खुण हुआ यहाथ? किसका? यह ग्लीली आप यह माइंद यहाथ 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 आपको गलत इंफॉमिशन दी है यहाथ कुछ नहीं यहाथ कुछ नहीं अरी यहीं परती सर सर मैंने अपनी आपकों से देखा है सर यहाँ पर दो सर कटे लासी थी कहाँ कहीं हाँ सर मैंने आपसे पहले ही कहा था कि यहाँ पर किसी की लाश नहीं है किसी का खुण नहीं हुआ है लाश कहा है और खुण हुआ है कि नहीं यहां पता लगाएंगे, आप लोग प्लीज जरा बार जाएगे, चलो इधर से चेक करला सर्फ सर्फ यह दे किसे, यहां पे खुन लगा हुआ है, इसका मतलब यहां पे कुछ हुआ था, और ना इस तरह से यहां पे खुन नहीं लगा हुआ था खुन और लाश, दोनों को साफ किया गया है अभीजीत सर्फ सर्फ दोनों लाशे सर्फ पत्र यह जय गएन आपको यही है उदोनों यह और माया जला नहीं इन लों को तो उप सर भी नहीं और उन दोनों ने क्याल रात को यह कप्री नहीं पहने थे यह कपड़ी कहा से आइनके पाद नहीं? और किसी ने उनको ऐसे क्यों मारा है? मैंने समझाय था साफ, चोटी मालकी इनको समझाय था इन लड़कीं के साथ यहां मत रहिए राजा दानों तोना ने जीते जी महल के सारी औरतों को मार दिया था अपनी रानी तक को मार के खेत में टांग दिया था मैंने समझाय था इनको, समझाय था कि नहीं सामेh जानती हूं कि यह सब किसने किया है इस दूही करना में यह चाहता है कि मैं यह सब देखकर धर जाओं भाग जाओ यहां से और यह मेरी प्रॉपटी पर गबजा जबार है कोन किसने किया है किसने नहीं यह हम पता लगाएंगे वो भी चौबीस घंटे के अंदर अलो आईए सर यह कटोरी डंटा पकका हमें कुछ बताना चाहता है जियां सर पिछले 48 घंटे खामोश रहने के बाद उसने का कि हरपेस डंगा रहे के बारे में आपको कुछ राज की बाते बताना चाहता है मुझे तो लगता है वो सब ड्रामा इसलिए कर रहा है ताके हम लोग उसकी बातों में उल्जे रहे हैं बड़ी नजर 24 घंटे रखनी चाहिए कभी भी कुछ भी कर सकता है वो एक खास सरव के सेल में उसे बन करके रखा है यहां तक कि उसे खाने और पीने की चीज़े भी कागस के प्लेट और ग्लास में दी जाती है किसे बिलना दो दूर मों किसे बात तक ही कर सकता सर आज अचा तक से उसने आप से मिलने की कौा इश्की और फिर हमें आपको तुलाई रिको अंदर को नहीं जा सकता अब बले अउफिसर के साथ क्यो नाँखो अंदर नहीं जा सकता रिलेक्स बोईस वही ये C.I.D. के लोग हैं, इन्ही के वज़े से व अंदर बंद है आजू आईए हम एसे के लिए में कुछ बात करना चाहते हैं ठीक क्या बताना चाहते हो हर्पिस डोंगारा के बारे में यह बताओ के संजे की टेट बॉड़ी काँ छुपा के रखी है का यार पेस्टोंगे रहा का यह बताओ के लिए यह बताओ का यह बताओ को यह बताओ के लिए यह बताओ के तुम हमें कुछ बताना चाहता है यह बताना चाहता हूं तो कुछ नहीं है अरे हाँ वो क्या था ना कि तुम नोगों ने मुझे पकड़ा यह बंद करके चले गए अकेला बैठा बोरोड़ा था तो बुला लिये तुम दोनों का दोरा क्या का तुम दोनों की फिरकी लेने में ना एक अलग ही मैसा है भाई हमारे पिर के लेगा तू हमारे पिर के लेगा तू छोड़ो मिरी गर्दन तुसरी है भी नहीं अभिजीत बोलो अपने दोस्टे की मिरी गर्दन चोड़े अभिजीत है है ने ठीक है बहुत गुसताइत जो युगा भूगा करहो वहाद माजाग सुजरा तो जाहते क्या हो तुम सब को हारा हुआ और मजबूर दिखना जाता हुए बहुत सब को निरता है जाए ज़ चुहे बिली का खेल खेल रहे हो ना तुम जादा नहीं चलने माला बोलना तो पड़ेगा तुमें आज नहीं तो कल वो कल कभी नहीं आएगा अबजी सर्र यहां से पर खरकर वड़ जाओं लेकिन तुम पूछी रहे हो तुमारे आदे सावल का जबाब दी जाता है संजे की टेड़ बोडी मैने चुड़ाई थी तुम अगर उस सर क्या दरूंगा यह नहीं पतन सको अगर बार बार नहीं बचा सकता ना अगे आगे देखो होता है क्या वक्त बात खराब शाद रहा है सी एड़े का टेक टॉक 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 बड़ा पकावा खिलाडी है यह किसी और तरीके से मूग खुलवाना पड़ेगा इसका तुम ज़रा शांत रहा है मैं इसे भी साफ से बात करता हूँ कोली के रहा है है क्या वा अंदर सर अंदर से गोली चल देखिया वा जाए कोल असको जंदी गोली मारते है इसने इसके पास यह गन कहाँ जाए मुझे नहीं पता सर शीदे तो मार चुका यह कैसे मर गया सर कैसे मर गया इसका जवाब तुम्हें और तुम्हारे इन गाच को देना होगा तो बाहर पहरा देरे दे गाच तो बाहर है नहीं सर क्या हाँ काटते है ना भी यहाँ पर नहीं मतलब मैं आता नहीं यह काँ चले गए सर मैं देखता हूँ क्या माँ जाए खोली मारली और और इसके पास पास साल पहले तूर एक देश में जिसका नाम स्विट्जर लैंड है वहाँ पे CID के तीन होनार अफसरों ने एक बदमाश को को लिए बदमाश का नाम था हरपिस डोंगारा के दोंगारा की लाश को लिखा के वही बदमाश बदमाश के लेट गई मगर उन-ठीनौ PRESID वने दोंगारा की लाश को वहीं पे छोड़ दिया भालु मालूम है दोंगारा की लाश में से एक और बदमाश पैदा हुआ ए कटोरीuran для जम्टा कटोरी इसने मेरी नीद हराम करके रखती है सर अब और नीद हराम नहीं करेंगा वापकी वो मर गया है वो मर गया नहीं है उसने अपने आपको गोली मारी है तुम लोगों की नाग के नीचे अच्छा तुम लोग डम्टा से कितनी दूर थे सर करीब ऑफचीस-तीस फीट की तूरी ती ऑफचीस-तीस पीटली और क कि तर के जट पले मिला था में तो तीन चार मिनिट पले तो…" इस तल थे उसlerin है अगर होती तो ले लेते सां तो तीन चार मिनिट प्चीस त्हां से आगे उसके पास पता नहीं सर, शायद छपा के रखी होगी भी वो कमांडोस भी ठेना बार वो डूटी कर रहे थे हैं, मख्या मार रहे हैं, खड़े रहे के सर उसके बाद से वो दोनों गायव है लगता है उन दोनों ने कोच गड़बड की है येई येई अबजी अचा तुम बाहर हो, ठीक, आपी पेच दो फ्रड़ी, पंकच अबजीद लाश लेकिया है, जार उसकी मदद करो सर अबजीद कटोली डंटा की लाश लेकि याँ पर आया है यहाँ पर क्यों? सालूंके को दोकान बंद है क्या? नहीं सर, डोक्टर सालूंके नहीं कहा के पहले लाश को DCP चित्रोली को दिखा दो, नहीं तब बाद में मेरी गर्धन पकड़ेगा ये बोला सालूंके? नहीं सर, अचे सालूंके की तुम मैं हाँ भी ना लाँ, हमाल के सर, ये पाटोरी की लाश है मैं काटोरी की लाश देख नहीं सकोंगा इतनी बड़ी बेज़ती हुए है तो लोगी वज़ेस नहीं नहीं देखो सर, आप एक बार देख लेते तो पर एम ये सालूंके सालूंके साब के पास बेज़ देंगे ठीक है इसने कहां पर मारी गोली हुए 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 करेगा तो सीर में गोली मारेगा ना चाती में कोली क्यों मारी अबे काटोरी अचाची तेरी क्यों रोरी जोसे छीका का टोरी का रंग फीका ताली बजाओ जरा भाई काका कटोरी चाची तेरी क्यो रोरी काका कटोरी आके देखो आके देखो काका कटोरी चाची तेरी क्यो रोरी चाची तेरी क्यो रोरी कटोरी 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 अटली अब एचित्रोले तिन भर रोता रहता है अब दिल खोल के हस और डांस कर हरपिस टूंगारा अब हरपिस टूंगारा कहा से आगया हरपिस ले गया आपका टोरी की लाश अब हरपिस लाश का क्या करेगा अब दांस करेगा जयते मैं कर रहा हु ओ नो वह अरत कौंसी अरत साब वह मेरी गाड़ी जब सिग्नल पर रोकी तो साब साब गरीब को मदद करो ना कुछ पैसे दो ना साब साब कुछ मदद करोगे तो तुम्हारा क्या जाएगा तेजो डीक मंगना चीक बात नहीं आप अच्छी काती हैं पैसे कमाई है आप समझे काम करिये साब देदो ना मेरा बच्चा दो दिन से भूका है अरे बोलो ना ताई डीक मंगना गलत बात है ये बच्चे को तुम कुछ भी करो मुझे नहीं चाहिए मैं अपने बच्चे को भूका नहीं देख सकती हूँ है मुझे उस वरत के पीछे नहीं जाना चाहिए था क्या फाइदा इंडिया में बच्चे बच्चे को पता चल जाएगा इस CID के नाक के नीचे से कोई लाश ले गया अब यहां खड़े खड़े ये यूरो का फ्लोर खड़ा मत करो समाल के रखो यह आंशु जाओ वहां जाओ सतन बवन वहां पे जाके बाओ 24 गंटे याद रखो समझें 24 गंटे में केस अलवाना चे सर, हवेली में ऐसाथ कुछ भी नहीं मिला कि इन लोगों पे शक किया जा सके हाँ, लेकिन है तो कोई हवेली का यहाद में छोटी मालकीन, छोटी मालकीन, छोटी मालकीन दो बंजारन आई है, उन्होंने हंगामा मचा रखा है बंजारन? नाच गाना करने आई है ना? एक मिलिट यहाँ पे दोदो खूल हुए और तुम्हे नाच गाने के पड़ी है हाँ, चलो बेड़ो था बंजारन और यहाँ पे और यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे सिर्फ एक गाँ गाँ एक जटके में गर्दन अलग कर दी गई है इसमें इसकी गर्दन की पूरी गोलाई आगी है 14.8 इंच इसे गोलाई में गर्दन काटना तो असान ने होगा लोक साँ बिना तलवार के इस तरीके से गर्दन काटना ना मुंके ना अरे गाँ यह भी बताता है के तलवार की धा कुंद होगी थी कुंद मतलब तलवार की धार तेज नहीं थी? नहीं एक बात आओ एक चीज़ और बताता हूँ देखो यह देखो यह देखो, माइक्रोस्कोप में कुछ छोटे चोटे दब्बे देखाई दे रहे हैं? इसमें भी देखो यह दूसरी औरत का अधब्बे हैं तो यह दब्बे दरसल जंग है इनके खून में जंग के कंड मेले है तलवारे पुरानी है और अनपे जंग लगा हुआ है यह संग इतनी पुरानी होगी अब जंग की उमर पता लगाने में तो 24 घंटे से ज्यादा लंगे और मारे उपर तो तलवार लटकी हुए ही है 24 घंटेकी सर यह 24 घंटेवार मत बो दो ऐसी डर लगता है इस पाल अधिक एड़गार नबंगा भी सै मतलब इन दोनों ने जो कपड़े पहने थे वो पुराने थे हाज है वन इतने पुराने के इन पर फंगस लगी हुई है ऐसा लग रहा है जैसे बरसों से किसी एक ही जग़े पर बंद रखे हो यह देखे हैं इन पर प्रोटोजा के ट्रेसिस और कुछ ऐसे बैक्टेरिया मिले हैं जो अकसर अंधेरे में और सीलन वारे जग़ों पर पाए जाते हैं प्रोटोजोवा यह क्या है सिंगल सेल एक कोशी जीवानो पुरानी जंग लगी तलवार अंधेरी सीलन वाली जगह जहां सूरज के रोशनी न जा पाती हो ऐसी जगह हवेली में तलाशना मुश्किल नहीं है वाँ जरूर कोई तैखाना होगा जवन्ती साजिन को बोलो पता करे वहां ऐसी जगह कहां पे है मैं सेर आप महल का कोना कोना चान बारा तैखाना तो कहीं भी नहीं है सेर हाँ हाँ सर बस प्रोग्राम शुरू होने वाला ठीक ठीक और नगया क्यों बंद कर दे और तुम हो कॉन स्क्यूज मी स्क्यूज मी कोई मुझे बताएगा कि हो के रहे याँ पर विदाउट मेरी परमिशन्स लोग अंदर के से आजा रहे कोई भी मुठाय शुला रहे याँ और कोई भी परफॉमेस देनी लगए बताएगे हो के रहे राजकुमारी राशिवाजी गल्ती के लिए माफी चाते हैं और तुम दोनों तुम दोनों का नाशने का बटन ओन रहे गया क्या ना आओ देखा ना ताओ देखा बस नाशने लगए अब जब कोई बात नहीं हुई है प्रोग्राम कैसा होगा कौन-कौनसा डां सौगा पैसे कीतर है मिलेंगे कोई बात हूई नहीं और तुम लोग आशने लaysे मिलिंजी हम पैसे के बात कैसे करते यहां यहां तो खून हुआ है हां भो भी दोधूल सर कट गए मिलिंजी सर वो तो वो हम आपके डर के महारे नाच रहे थे वरना बिना पैसे तेह के हम कही नाचते नहीं हाँ आरे दोदो खून है तुम लोग यहांपे डांस कर रहा हुआ बांद देरो चलो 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 अरे मिलीजी अब अब एतनी रात को का जाएंगे अरे काई साड़ाग पर जो लेंगे चलो यहांसे एक ड़े एक ड़की ठीक है रही एक पर देखो रात बहुत हो चुकी और यह लागा भी बहुत खातरना था तुम लोगे काम करो अब आज रात ही रुख जाओ और कल सुपर है निखल जाना शुक्रिया शुक्रिया साप अरी यह तु मेरा परस है आसर ठीक से क्या ठीक है सार हम अब ही निकलते हैं ओके देखिए खुनी के बारे में एक एहम सुराग हाथ लगा है इसलिए हमें जाना पड़ेगा लेकिन हाँ जब तक जाच चल रही है हम लोग यह आते रहेंगे और एक बात और जब तक यह केस फूरी तरह से सॉल्फ नहीं हो जाता आप मेंसे कोई भी बार ने निकलेगा समझे आई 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 यह रहा आप लोग और कम्रा सर सचिन सर को यह मिला था दिया और माया के कम्रे के बाहर यह क्या लिखाए से समझ में नहीं आ रहा है क्या लिखाए यह उल्टा तो नहीं है यह देखो रात के साड़े बारा बज़े अंधेर गली अंधेर गली यह क्या होगे सर यह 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 जल से जल्द हमेंसे अंधेर गली को टुणना होगा सर तिया और माय को किसी में भी हवैली से भार जाते हो देखानी मतलब अंधेर गली यह होनी चाहिए इसी हवैली मैं यह शेर अंधेर गली वही राकाना है जिसके तलाश हैं में सचीन और इशिदा को दिखाने क्योंकि आको के सामने है नहीं सर अब सिफ नो घंटे बचे ही केस को सॉल्व करने में कोई तो है यह है कौन और एकली रात को ऐसे चोरी चुपे कहां जा रहे क्लूम सर तल्वार यह है तल्वार? सर खूल भी तो तल्वार से हुआ है अरे तुम लोग कौन हो? हाँ? अबेली में चोरी करने के बाहने कुसे हो क्या? नाशने गाने तो लगनी रहे तुम के सबको अबेली रट C.I.D. तो तू है वो तो राजा के नाम से मेल के आउर्तों को मारता है मैंने किसी को नहीं मारा मैंने किसी का कुण नहीं किया साब वो यह तल्वार तो इमें चुरा कर मेचने ले जा रहा था साब वो क्या है रहे साब बरसों से मेरे पुर्खेस हवेले के सेवा करते आ है मगर पगार आज भी वही है जो कल थी साब मेरा खर्चा ठीक से नहीं निकलता अपने बच्चों के शौक पूरे करने के लिए मैं यहां के खांदानी चीज़े कभी-कभी चुरा के बेज देता हूं साब साब, अवराली मेरा खुप जया देखेते दमेरा खुझा साब मैरे खुण नहीं किया सार, तलवारों पेट ना तो खुण है नहीं, जंग यह बता यह Андेरगली किया है? और कां है? यह यह मैं यही तो खाड़े मैं? How काश मगता? कश्मी अ यह यह जरा ठूंडो, तेखाने जाने का कुफिया रास्ता यही कही होना चीह है मेरे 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 खोड़ने हैं मेरे जाओ जो चुप साथ साथ चल से यह देखे कुफिया रास्ता हमेशा फर्स से नहीं खुलता कभी-कभी काबिनेट में भी खुलता है पटाओ से पुर्वी इस पर नजर अखो अमनों बजिखने अंदर इस पर नजर मेरे मेरे ग्मी खुलता है थे तो यह खुलता ओिंद मेरे मेरे युब याजना ही है तो नहीं बात भूँ सर ये खूण के छीटे क्या होगा याँ पर इस तो हो आशे हैं देखते हैं ये बद्बू ये तो सीलन और खूण की बद्बू है तो सीलन और खूण की बद्बू है ये आनी के कपड़े किसी ऐसी जगे पर हैं जां पर सूरज की रोश्ण नहीं पड़ती और सीलन है वसे साथ ये तो वो कपड़े जिसल्मारी में और चीए सर तल्वार वो ये खूण से सना हुआ जंग लगा इस बैए तो देखो कुछ आ रहे हैंगे सर सर क्योब सर सर वो सर पागल्पन के भी हत होती है कि भी पुरी तरह से इनके सर को काटा गया है सम्रे में खूण पड़ा है मालब इन दोनों को यहीं आके मारा गया है सर मकडी के जाले पे भी खूण के चीटे सर सर अर यह यह कुछ फसा हुआ है जाल में यह तो कुछ चोटा सा कुड़ा जैसा कुछ है यह तो कुछ निकालते हैं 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 आपके पास आने का टाइम तो था नहीं आपके पास आने का टाइम तो था नहीं आप तो कपड़ी बदलने में तना टाइम लगा पिशा और यह क्या सर तलवार पे जो खून मिला था उसका सैंप्ल और कितना वक्त लगे यह सर कर रहा हूं दया, कर रहा हूं मुझे मालू मैं चॉप इस गंटी की तलवा लटके हुई है कुछ ही मिनट तो बस यह खून किसी आदमी का है तर फिर तो जरूर खूनी का ही होगा क्योंके मौत तो दो लडकियों की हुई है दिया और माया और यह शायद उस खूनी के साथ आई थी यह है क्या वाधों का खीड़ा जिसे वाइट फ्लाइ कहते हैं और यह इतने खतरनाक होते हैं कि देखते ही देखते खेत के खेत साफ कर जाते हैं खासकर कपास यानि के रूई के खेत यह देख तो इसका मतलब यह है कि आप लोग आर्टिस नहीं है आप लोग C.I.D. ओफिसर्स तो यह सब ड्रामा था इन ओफिसर्स का यहां से जाना और आप लोगों का आना इसका मतलब आप लोग हम पर नजरा खरे देए करना पड़ता है खुनी को पकड़ने के लिए यह सब कुछ करना पड़ता है माप कीजेगा आप लोगो तकलीफ हुई इसका मतलब आप लोगो को खुनी का पता चल गया जे है कौनी वही है जिसके हाली में गुई की फसल बरबाद होगी थी और इस वक्त वो हम लोगों के बीच में मौजूद है हां Mr. Madan आगे की कहानी आप खुद बताएंगे या उगलवाना पड़ेगा हां Madan तू तू क्यों किया यह सब यह हवेली गतन भवन कभी भी राजा दानतोला की जैदा थी नहीं हमारी पुरकों की थी छीन ली गई थी उनसे इसलिए मैंने तै कर लिया था कि किसी भी कीमत पर इस जमीन को मैं हासल करके रहूंगा इनसे दिया और माया का खून क्यों किया है? क्योंकि वो दोनों आशिमा के होटेल में सबसे जादा पैसे लगाने वाली थी उनको मार कर मैं आशिमा को यहांसे भगाना चाहता था और उस राजा दानतोला की कहानी को सच साबित करना चाहता था मतलब यह कि तुम कभी यूएस गए ही नहीं तुम अनाराय नहीं हो और इंवेस्टर भी नहीं हो जमीन के चक्कर में तुमने दो दो मासुमों की चान ली है जमीन तो तुमें मिलेगी अगर महल की नहीं जेल की काल को उठेगी सर और चोवीस घंटे के अंदर हम लोगोंने केस सॉल कर दिया जीतिया ठीक है ना हो जाती है गलती कभी-कभी हमसे भी तो यार मेरे दिमाग से निकली नी पा रहा है कि इतनी बड़ी बेवकूपी मुझसे हो कैसे गई केस तो हम लोग सॉल्व करी रहे है डीसेपी चुतरिले कुछ भी बोले चौबिस गंटे के अंदर हर केस सॉल्व करके देंगे लेकिन यह कटोरी डंटा की बॉड़ी ऐसे अचाना गायब हो गई वो जो इजाम CID टीम पे लगा ना सिर्फ मेरी वज़े से हो अभी तरह मत सोचो अब इस बारे में लोग बात नहीं करते हैं नहीं यार वो रिवाल्वर उसके पास आई कहां से उसकी बॉड़ी अचाना गायब होगए यह यह हरपिस टुंगारा का मकसद क्या है सर उसका मकसद कुछ भी हो सर हम उने कामयाब नहीं होने देंगे अब जी यार इतना मत सोचो और इपनलेंगे इनसे भी सब साथ में हैं आयर मैं समझता हूं लेकिन डरी सी बात का है कि इसकी कोई भारी कीमत ना चुकानी बढ़ जाए आम डोह को क्रिस्टफ यह वही नंबर है जो एसी पसाप ने दिया था एमर्जेंसी के लिए हलो हलो ऑफिसर टायर मैं ऑफिसर क्रिस्टफ एसीप प्रद्यूमन का कॉंटाइक हाई क्रिस्टफ सब्सक्राइक है एसीप प्रद्यूमन कहा है एक ख़बर है जो आपको परिशान कर सकती है हमें आज मिलना था एक ख़बर लना हरपीस के बारे में लेकिन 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 क्रिस्टफ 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 वल्कि मुझे यह भी नहीं पता कि कहां है वह औतने कमरे में नहीं है और उनका कमरा, मैं आप लोगों को कैसे बताऊं। कुछ बहुत ही पुरा हुआ है थापन तू ACP Pratyumil के साथ। पुरा हुआ है थापन पुरा हुआ है थापन तू